Chenab bridge बनकर तैयार हो गया है, ये तो आप सभी को मालूम है। अब हम आपको यह बताएंगे कि साल 2022 के अंत तक इसमें और क्या-क्या चीज़ें बनकर तैयार हो जाएंगी। जैसा कि आपको पता ही होगा कि अभी केवल Chenab Bridge का स्ट्रक्चर तैयार हुआ है। अब इसके ऊपर रेल लाइन बिछानी है, इसके आगे पीछे कई सारे ब्रिजेस बनाने हैं, टनल्स बननी हैं, उन सभी पर कार्य चल रहा है। उनकी क्या प्रगति दिसंबर 22 तक होगी, ये सभी चीज़ें हम आगे आपको बताएंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको इस प्रोजेक्ट की हिस्ट्री के बारे में कुछ बताना चाह रहे हैं। आप सभी को मालूम होगा कि Jammu Udhampur Katra Baramulla rail line project independent के बाद से देश का सबसे बड़ा मेगा प्रोजेक्ट है। यह एक अल्टरनेटिव और भरोसेमंद transport system Jammu and Kashmir को प्रोवाइड करने के लिए बनाया जा रहा है। इस प्रोजेक्ट की कुल लंबाई 327 किलोमीटर है। ईयर 2002 में इस प्रोजेक्ट को नेशनल प्रोजेक्ट डिक्लेयर किया गया था। इस आइकॉनिक ब्रिज की, जो कि रियासी ज़िले में स्थित है, Jammu से दूरी करीब 110 किलोमीटर है। आज की तारीख में यह ब्रिज बनकर तैयार हो गया है और यह अपने आप में एक इंजीनियरिंग मार्वल है। इसके मेन फीचर्स कुछ इस तरह से हैं। इस ब्रिज की Chenab रिवर बेड से ऊंचाई 359 मीटर्स है, जो कि एफिल टावर की ऊंचाई से 35 मीटर ज़्यादा है। इस ब्रिज की कुल लंबाई 1.315 किलोमीटर है और इस ब्रिज का मेन आर्च का स्पैन 467 मीटर लंबा है, जो कि विश्व का सातवां सबसे लंबा सिंगल स्पान है। चलिए आपको इस USBRL project का एट ए ग्लांस पिक्चर देते हैं। इस पूरे प्रोजेक्ट को चार भागों में डिवाइड कर सकते हैं। आप जैसा कि ऊपर दिए गए डायग्राम में देख रहे हैं, इसमें आपको डिफरेंट ग्रीन और रेड कलर के पैचेस नज़र आएंगे। चलिए आपको इस डायग्राम में अपने साथ मूव करते हैं। राइट साइड में सबसे नीचे Udhampur आप देख रहे हैं। Udhampur से कटरा ये 25 किलोमीटर का सेक्शन 2014 में बनकर तैयार हुआ था और इस पे गाड़ियां चल रही हैं। इससे थोड़ा सा ऊपर जाएं तो कटरा से बनिहाल ये वो 111 किलोमीटर का मेन पैच है जिस पे अभी काम चल रहा है डिफरेंट स्टेजेस में। इसको अगर आप गौर से देखें तो इसमें रेड कलर के कई सारे ब्रिज और टनल्स नज़र आएंगे जिन पे अभी काम चल रहा है और जो इनकम्प्लीट है। इसके ऊपर बनिहाल से काजीगुंड, काजीगुंड से baramula आप देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा ग्रीन पैच है और यहाँ पर काम ख़त्म हो चुका है और यहाँ पर भी लोकल गाड़ियाँ चल रही हैं। इस डायग्राम को ध्यान से देखें, इसमें 9 पॉइंट है जिसको कि लाल रंग से दर्शाया गया है। ये वही है जो पैचेस इनकम्प्लीट हैं। चलिए इनको वन बाय वन इनके टारगेट डेट्स आपको बताते हैं। इन टारगेट डेट्स को इस लाइन डायग्राम में दर्शाया गया है, जिसमें कि बचे हुए टनल्स और ब्रिजेस को कब तक ख़त्म करेंगे उसको दिखाया गया है। इसी चीज़ को आइए सिंप्लीफाइड डायग्राम में देखते हैं।
आइटम और एक्सपेक्टेड डेट ऐसे लिखी जाएगी। टनल टी वन ये मार्च 2023 में बन के ख़त्म हो जाएगा। अंजी ब्रिज मई 2023 तक जाएगा। Chenab Bridge दिसंबर 2022 में ही ख़त्म हो जाएगा। टनल टी थर्टीन अप्रैल तेईस तक जाएगा। टनल टी फोर्टीन फरवरी तेईस तक जाएगा। टनल टी फोर्टी सेवन नवंबर बाईस में ही ख़त्म हो जाएगा। टनल टी फोर्टी एट नवंबर बाईस में, टनल टी फोर्टी नाइन दिसंबर बाईस में और tunnel T seventy seven D दिसंबर बाईस में ख़त्म हो जाएगा। तो इसके हिसाब से सबसे देर में ख़त्म होने वाला जो आइटम है वो अंजी ब्रिज है, जो मई 2023 में ख़त्म होगा। अतः ये मान के चले कि भाई मई 2023 तक हमारा ये प्रोजेक्ट एकदम से चल निकलेगा। तो फाइनली ये कंक्लूड किया जा सकता है कि अंजी ब्रिज जो सबसे बाद में ख़त्म होने वाला आइटम है मई 2023 में, इसके ख़त्म होने के साथ ही Jammu से लेकर baramula तक srinagar होते हुए रेलगाड़ियाँ पूरी तेज़ी से चल निकलेंगी। जय हिंद।